george soros, ये नाम आपने पहले भी सुना होगा व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर या टीवी न्यूज़ चैनल्स पर। हालांकि आपने इसका कभी फोटो नहीं देखा होगा या आप इसे जानते नहीं होंगे, पर इसका नाम आपने सुना होगा। george soros के बारे में कहा जाता है कि ये भारत विरोधी है, एंटी नेशनल है, इंडिया के खिलाफ काम करने वालों का साथ देता है और हमेशा इंडिया को तबाह करने की साजिशें करता रहता है। तो आइए जानते हैं कौन है ये george soros और इसकी क्या दुश्मनी है इंडिया से। तो दोस्तों, george soros एक हंगेरियन अमेरिकन बिजनेसमैन है जो बयानबे साल के हैं और इसकी नेटवर्थ है आठ बिलियन यूएस डॉलर्स। हालांकि अब तक ये अपनी नेटवर्थ से बत्तीस बिलियन डॉलर से ज्यादा की डोनेशन कर चुके हैं ओपन सोसाइटी फाउंडेशंस को, जिस वजह से इन्हें मोस्ट जेनरस गिवर भी कहा जाता है। george soros की हिस्ट्री की बात करें तो george soros बारह अगस्त उन्नीस सौ तीस को हंगरी में पैदा हुए थे एक यहूदी परिवार में और इनका नाम जॉर्जी सोरोस था। जब हिटलर ने हंगरी देश पर कब्जा किया और वहां रह रहे जूइश लोगों का जेनोसाइड करने लगा, तब ये हंगरी से इंग्लैंड आ गए उन्नीस सौ सैंतालीस में और अपना नाम जॉर्जी सोरोस से बदलकर george soros रख लिया। शुरुआत में सोरोस छोटी मोटी मजदूरी का काम करता था इंग्लैंड में, फिर उसने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पढ़ाई की, फिर बाद में वहीं से पीएचडी भी की। यूके की अलग अलग बैंकों में काम करने के बाद सोरोस शेयर मार्केट में शॉर्ट सेलिंग का काम करने लगा। उसने अपनी एक फंड मैनेजमेंट कंपनी भी बनाई सोरोस फंड के नाम से, जिसका बाद में नाम बदलकर क्वांटम फंड रख दिया। george soros को the man who broke the Bank of England भी कहा जाता है, क्योंकि नाइनटीन नाइंटी टू में सोरोस ने यूके करेंसी क्राइसिस के दौरान ब्रिटिश पाउंड की इतनी शॉर्ट सेलिंग की कि एक दिन में एक बिलियन डॉलर का प्रॉफिट बना लिया, जिसकी वजह से बैंक ऑफ इंग्लैंड कंगाल होने की कगार पर आ गया। george soros की पॉलिटिकल आइडियोलॉजी की बात करें तो चूंकि हिटलर के द्वारा चलाए जा रहे जूइश लोगों के हॉलोकॉस्ट के सर्वाइवर है, तो वे हमेशा प्रोग्रेसिवनेस और लिबरल आइडियोलॉजी के सपोर्टर रहे हैं। सोरोस लोगों की आज़ादी और स्वतंत्रता को सपोर्ट करते हैं। george soros दुनिया भर में राइट विंग और उनकी आइडियोलॉजी के हमेशा खिलाफ रहे हैं, जिसके लिए सोरोस ने दी ओपन सोसाइटी फाउंडेशंस नाम की संस्था बनाई है, जो दुनिया भर में प्रोग्रेसिवनेस और लिबर्टी को बढ़ावा देती है। इन सब की वजह से दुनिया भर के राइट विंग ग्रुप्स और उनके सपोर्टर सोरोस के खिलाफ कंस्पिरेसी थ्योरीज बनाते हैं और उनसे लोगों के बीच मिस इन्फॉर्मेशन फैलाते हैं। इंडिया में भी कई तरह की कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज बनाई गई है, जिसे व्हाट्सएप, फेसबुक द्वारा करोड़ों लोगों तक फैलाया जाता है। इनमें कहा जाता है कि george soros भारत विरोधी है और हमेशा भारत को तबाह करने के लिए कोई न कोई साजिश करता रहता है। इन कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज में कहा जाता है कि george soros इस्लामिक ग्रुप्स को फंड करता है ताकि वो इंडिया में तबाही कर सके, और कहा जाता है कि george soros इंडिया में कांग्रेस पार्टी और ऐसी जितनी भी पार्टीज हैं जो बीजेपी के खिलाफ होती है उनको सपोर्ट करता है ताकि इंडिया को बर्बाद किया जा सके।
ये सारी चीजें वास्तव में झूठ है। सच ये है कि George Soros अक्सर राइट विंग पार्टी बीजेपी और मोदी की आलोचना करते रहते हैं, जिस वजह से इंडिया में IT cell, TV news media और बीजेपी के निशाने पर रहते हैं। George Soros का मानना है कि मोदी बीजेपी और उसकी पेरेंट संस्था आरएसएस हिटलर के नाजी पार्टी की फेसिस्ट आइडियोलॉजी से प्रेरित होकर बनाई गई है। सोरोस का कहना है कि बीजेपी आरएसएस को बनाने वाले हिटलर के बहुत बड़े सपोर्टर थे और हिटलर की सोच से प्रभावित होकर उन्होंने आरएसएस और बीजेपी का निर्माण किया। वैसे आपका इस बारे में क्या कहना है, आप कमेंट में बता सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में।